नमस्कार नियूस फोर नेशन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हो रचाव शुर्मा कल तक ज़रायम के दुन्या का बेताज बार्शा आज एमलसी की बाद वधाय क्या बना कि उसकी तूती बोलने लगी अंदाज निराला, काम करने का तरीका निराला, पहनावा भी निराला, तस्वीर आप रितलाल यादव की देख रहे हैं जिनका रंग ऐसा बदला जिसको आप देखकर दंग रहे जाएंगे धंग और उमंग की भी बात करेंगे, वो इसलिए क्योंकि रितलाल यादव जैसे ही वधायक चुने गए हाला कि उनकी समर्थकों में खुशी की लहर थी, लेकिन उसके बाद रितलाल यादव का अलग अंदाज भी देखने को मिल रहा है एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं लगतार हर इलाकों में वो जा रहे हैं, जनता से मिल रहे हैं, उनके दिल जीतने की कोशिस कर रहे हैं, इसी कड़े में अपने ही शितर में वो पहुँचें और चिक्न करनें हलाकि उस दोरान भी उन्होंने जो तस्वीरे साजा की वो बिल्कुल हैरान करने वाली है वो इसलिगे क्योंकि रितलाल यादव इस वक्त कुर्ता पाजामा पहने नहीं बलकि कोट पैंट में नजर आ रहे हैं वो भी सफेद रगी तो रितलाल यादव ने जिस तरीके से स्वैग वाला स्टाइल अपनाया उसको देखकर हर लोग कह रहा है कि अब रितलाल यादव रुकने वाले नहीं हैं दरसल रितलाल यादव ने सोशिल मीडिया पर ये पोस्ट डाला जसमें उन्होंने लिखा है दानापूर चावनी परिशत का अपना भुभाग विसकुट फैक्टरी नास्री गंज के अंदर बने टेंचिंग भुभाग की ओचक निरक्षन के दौरान मशीन बंद एवं असिर पाई गई और अन्य जटिल समस्या देखने को भी मिली साथ में चावनी परिशत के उपाध्यक्ष उमेश कुमार पुर्व उपाध्यक्ष रंजीत कुमार और चावनी परिशत के अन्य सम्मानित सदस्य मौजूद थे तो मशीन खराब होने के बाद रितलाल यादव वहां कि रितलाल यादव इतने अक्टिव है अपने शित्र को लेकर अपने शित्र के विकास को लेकर कि अब जनता उन पर भरोसा करने लगी और ऐसा हम शली भी कह रहे हैं क्यूंकि अगर जनता भरोसा नहीं करती तो MLC के बार रितलाल यादव को वधायक नहीं चुनती वहां से आशा सिन्हा चुनावी रण में थी BJP के तरफ से जो कि पिछले बार चुनाव जीत चुके थी उनको रितलाल यादव ने खरारी मात दी है रितलाल यादव पहले ही एलान कर चुके थे कि अगर उनने टिकेट नहीं मिलता है तो निर्दल ये चुनावी मैदान में उतरेंगे तब फिर रितलाल यादव का स्वैग वाला अंदास देखने को मिला था जब उन्होंने खुले तौर पर ये एलान किया था कि ठिकट नहीं मिला तो क्या मैदान में उत्रूंगा और जीतूंगा भी रितलाल यादव का वो बयान भी सबको याद होगा जब रितलाल यादव कहते हैं कि चाहे मेरे सामने बीजेपी ही क्यों ना हो तक कर देने के लिए मैं काफी हूँ जिसके बाद से आरजेडी उन पर भरोसा करती है रितलाल यादव को ये पता होता है कि जनता उनके साथ है भले ही वो जरायम के दुन्या से आए हो लेकिन फिर भी उनके काम के बलबूते जनता उन पर भरोसा करेगी यहीं वज़र ही कि रितलाल यादव ने किसमत आजमाई और कही ना कही जनता ने भी उनका साथ दिया MLC के बाद अब वधायक चुने गए और इसके बाद अपने जम्मेदारे को बखु भी समस्ते हुए जनता के बीच जा रहे हैं कहीं भी समस्या होते हैं तो वहाँ पर रितलाल यादव पहुंचते हैं और एक बार फिर से दिल जीतने की कोशिस कर रहे हैं क्योंकि अगामी चुनाव भी है ऐसे में अभी से ही उन्होंने कमर कसली है और इसके साथ जनता ने अगर भरुसा दिखाया है तो पेबैक देने की कोशिस भी रितलाल यादव कर रहे हैं और आप बिल्कुल कॉर्पोरेट स्टाइल में दिख रहे हैं फलाल कली इतना ही बने रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं नमस्कार